ठंडियों की सीज़न चालू हो गया है और ठंडियों में भाजी बहुत अच्छी अच्छी मिलती है और खाने में भी अच्छा लगता है, बनाने में भी अच्छा लगता है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। ये मैंने बैगन लिए हैं, मेरी बेटी को बहुत ही पसंद है ये रेसिपी। वो हर हफ़्ते में दो बार इस रेसिपी की मांग करती है। हेलो एवरीवन, पूनम की रसोई रसोई के कहानी में आपका स्वागत है। ये मैंने बैगन ले लिए हैं और तीन टमाटर, इसको अच्छे से मैंने धो लिए और ये मैंने गैस चालू कर दिए हैं और इस पे हम ये जाली डाल लगा देंगे, ऐसी जाली लगा देंगे और इसमें बैगन और टमाटर को हमें इसे भून लेना है। अब भूनने के हम क्या करेंगे, अल्टी पल्टी करके इसे फुल आंच पे भूनने का है हमें। टमाटर सॉफ्ट हो जाए, बैगन सॉफ्ट हो, मतलब पक जाना चाहिए। और चिमटे के सहायता से पलटी करिएगा, नहीं तो हाथ जल सकते हैं। मैं तो हाथ से भी कर लेती हूँ और चिमटे से भी कर लेती हूँ, आपको जैसे इजी लगे वैसे करिए। अब ये देखिए बैंगन को मैं अल्टी पल्टी करके और भून ले रही हूँ और इसको दबा के भी देख ले रही हूँ हाथ से, ये बैंगन हुए हैं कि नहीं। टमाटर में थोड़ा सा कसर लग रहा है, थोड़ा सा हम और कर लेते हैं। अब क्या करेंगे, ये बैंगन हमारे भून के हो गए, मैंने गैस बंद, टमाटर भी हो गए, बैंगन भी हो गए, मैंने चेक कर लिया है, ये हो। अब इसे हमें निकाल लेना है एक कटोरी में और ये कटोरा में, और इसे एक छोटी सी कटोरी में पानी ले लेंगे, हाथ में लगा लगा के इसके छिलके बहुत इजीली ये छिलके निकल जाते। थोड़ा ठंडा हो जाने दीजिए बैंगन, बहुत गरम गरम नहीं करना क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था इसलिए मुझे जल्दी जल्दी करना था। आपको तो पता है वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग जाता है, शूटिंग करना है फिर बहुत ज़्यादा, इसलिए मैंने गरम गरम ही छिलके निकाले और पानी हाथ में लगा लगे तो इसलिए ज़्यादा गरम नहीं लगे। अब ये छिलके देखो कितनी आसानी से निकल गए। अब ये देखिए मैंने रख लिया है। अब क्या करेंगे, इसके डंठल को हम छुरी से कट कर लेंगे और बैगन को भी कट करके चेक कर लेंगे कि इसमें कीड़े उड़े तो नहीं है। पहले कट क्यों नहीं की, क्योंकि कट करो ना उसके सारे पानी ना जा अपने क्या बोलते हैं गिर जाते हैं, इसलिए मैंने नहीं किया। और बैगन पहले ही हमको देखना है कि, कि अच्छे हैं कि नहीं, ऊपर से तो बहुत सुंदर बैगन दिख रहे थे लेकिन कभी हो जाते हैं तो इसे हमें चेक कर लेना है। अब ये मैं टमाटर भी वैसे ही करूँगी। ये तीनों टमाटर को मैंने निकाल लिया, हाथ में पानी लगा लगा के ये टमाटर के छिलके भी निकाल दूँगी। ऐसे मैं तीनों ही टमाटर के छिलके निकाल दूँगी। और ये टमाटर बड़े साइज के तीन हैं, काफ़ी बड़े साइज के थे। अब ये सेकने के बाद तो ये छोटे हो गए, लेकिन हमें छिलके निकाल लेना है आराम से। थोड़े मोड़े लगे रहेंगे तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा नहीं, इसको एकदम अच्छे से निकाल लेना। अब ये देखिए बैगन को भी कट कर लिए हैं। अब ये टमाटर भी छील के पूरे हो चुके हैं। और ये तो अभी आपको समझ में ही आ गया होगा मैं क्या बना रही, चोखा। मेरी बेटी को चोखा, इसको भरता भी बोला जाता है, हमारे लैंग्वेज में चोखा बोलते हैं।
मेरी बेटी तो बारह महीने ये चोखा मांगती है, मुझे चोखा पसंद है, उसको ज़्यादा भाजी नहीं पसंद, इसको दाल चावल के साथ ये चोखा चाहिए ही चाहिए। और इतने पसंद से खाती है कि उसको हर बार में मम्मी चोखा बनाओ चोखा बनाओ। तो मैंने चलो चोखा भी बनाती, आप लोग के साथ शेयर भी करती हूँ मैं कैसे बना। ये देखो टमाटर और बैगन को मैंने अच्छे से मैश कर, हमें बहुत बारीक चटनी जैसे मैश नहीं करना है, इसके चंक्स होने चाहिए जैसे जाड़े जाड़े टाइप में होने चाहिए, क्योंकि ये ज़्यादा चटनी के जैसे आप मैश कर लेंगे ना तो ये खाने में मज़ा नहीं आएगा। ये देखिए मैंने कर लिए हुए। अब हम इसके मसाले, मैंने हरी मिर्ची ले लिए, लहसुन अदरक मिर्ची मैंने कम से कम छः ले लिए हैं, आधा पोटी लहसुन ले लिए और आधा इंच अदरक। अब इसे खलबट्टे में हम कूच लेंगे। मैंने थोड़ा कूचे जैसे बनाए हुए, आप चाहे तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं, लेकिन दरदरा मैंने इसलिए थोड़ा ही है तो खलबट्टे में कूच ली हूँ जाड़े टाइप में। अब ये देखिए ये जो मैंने मसाले कूट के ले लिए हुए हैं, अब इसे डाल देंगे पूरे। और ये जो मसाला डालने से ना जो हमारी ये अदरक लहसुन मिर्च, इससे क्या है ना अपने चोखे में जान आ जाती है। और इसमें और भी सामान पड़ेंगे, हरी धनिया बारीक कटी हुई हरी धनिया खूब सारी, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा नमक हल्का सा तेज़ी रखिएगा, मतलब चीख लीजिएगा, क्योंकि न चोखा है ना नमक थोड़ा खींचता है। और इसी में हम डाल देंगे राई का तेल, ये एक चम्मच भर के डाल देंगे। और इसमें हींग बहुत ज़रूरी, क्योंकि बैगन बादी होती है, पेटों में दर्द होता है, इसलिए थोड़ा सा हींग ज़रूर डाल दीजिएगा, जिससे आपको नुकसान ना करे। क्योंकि जब भी, भी मैं चोखा कुछ भी बनाती हूँ हींग बहुत ज़रूरी इस्तेमाल। अब डालने के बाद हमने मिक्स कर दिया है। जो राई के तेल डाले ना उसमें ना बोलते हैं ना चोखे में जान आ जाती, मज़ा। ऐसे तो हर चीज़ हमारे डालने से जान आ जाती है। ये देखो बन के भी हो गया। आपको कैसा लगा ये रेसिपी? अच्छा लगा लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर करना, बेल आइकन बटन प्रेस कर देना, जिससे मेरी नई वीडियो आपको मिल सके। फ्रेंड्स ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करिए, मैं ऐसी ही आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लाती रहूँगी। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर से।